मुबारक हो दोस्तों, कल 16 जनवरी से हमारे देश के अंदर टीकाकरण शुरू हो रहा है और इस टीकाकरण की शुरुआत, टीकाकरण अभियान की शुरुआत हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी साहब करने जा रहे हैं। कल हमारे देश के अंदर कोरोना वैक्सीन का पहला टीका लग जाएगा। अब पूरा देश इस बात का इंतजार कर रहा है और यह देखने के लिए उत्सुक है कि आखिर हमारे देश के अंदर पहला टीका किसको लगेगा। क्या पहला टीका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब खुद लगवाएंगे, जैसा कि अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden ने मीडिया के सामने आकर पहला टीका लगवाया है, तो क्या इसी तरह हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब भी पहला टीका लगवाने जा रहे हैं? बताएंगे आपको, आराम से बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको जी न्यूज़ की तरफ लिए चलते हैं। जी न्यूज़ Sudhir चौधरी का जो चैनल है, जहां पर वो आकर डीएनए करते हैं, उसी चैनल की पत्रकार से जुड़ा हुआ ये मामला है। आपको याद होगा जब वैक्सीन हमारे देश के अंदर बनकर तैयार हुई थी और इसको ऐलान कर दिया था, जब इसका ड्राई रन चल रहा था, तो उस वक्त हमारे देश में कुछ लोगों ने कोरोना वैक्सीन के ऊपर सवाल उठाए थे। पहले भी सवाल उठे थे कि इसके अंदर सुअर के मांस से बने हुआ जिलेटिन मिलाया जा रहा है, इसके बाद कहा कि इसके अंदर गाय का खून मिलाया गया है, और हमारे देश के नेताओं ने भी ये कहा कि हमें बीजेपी की वैक्सीन पर भरोसा नहीं है। बहुत सारे विवाद हुए, लोग डर रहे थे कोरोना वैक्सीन से, बड़े सवाल उठाए गए। कुछ लोगों ने यह भी कहा, कुछ पार्टियों के नेताओं ने, कि इस वैक्सीन को लगाने के बाद इंसान नपुंसक बन जाएगा। तो इसी बात को दिखाने के लिए जी न्यूज की एक पत्रकार, जिनका नाम पूजा मक्कड़ है, पूजा मक्कड़ ने उस ड्राई रन के दौरान कोरोना वैक्सीन का टीका लगवाया। पूजा मक्कड़ ने यह दिखाने के लिए कोरोना वैक्सीन का टीका लगवाया कि देखिए कोरोना वैक्सीन कितनी सुरक्षित है, मैंने इसका टीका लगवा लिया है। उन्होंने टीका लगवाया, बहुत अच्छी बात थी, लेकिन इसके बाद उनकी थोड़ी सी तबीयत खराब हो गई। जब जी न्यूज की रिपोर्टर पूजा मक्कड़ की तबीयत खराब हुई तो जी न्यूज की वेबसाइट ने ही इस खबर को छापा। आपके सामने जी न्यूज की वेबसाइट का स्क्रीनशॉट है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि पूजा मक्कड़ के हाथ में दर्द हुआ। टीका लगने के 24 घंटे के बाद पूजा मक्कड़ को थोड़ी सी तकलीफ हुई, इस बात का जिक्र जी न्यूज ने अपने वेबसाइट पर किया था। लेकिन जब यह मामला बहुत ज्यादा फैलने लगा, लोगों ने इस बात को सोशल मीडिया पर शेयर करना शुरू कर दिया कि जी न्यूज की पत्रकार ने कोरोना वैक्सीन लगवाई तो उनकी तबीयत खराब हो गई। इस तरीके से बहुत सारी वेबसाइट ने भी इस चीज को छापना शुरू किया। जब जी न्यूज ने अपनी वेबसाइट पर इस बात को छापा, उसके बाद ही और वेबसाइट ने भी इस खबर को छापना शुरू कर दिया। जब ये बात बहुत ज्यादा फैल गई तो उसके बाद सुधीर बाबू आ गए एक डीएनए करने। सुधीर बाबू ने इसी वायरल खबर को लेकर डीएनए किया और कहा कि हमारे रिपोर्टर को लेकर कुछ भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं, कुछ झूठी झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि पूजा मक्कड़ ने जो कोरोना का टीका लगवाया था उसके बाद उनकी तबीयत खराब हो गई, तो कुछ वेबसाइट के जरिए भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं। लेकिन सुधीर बाबू ये बात भूल गए थे कि सबसे पहली जानकारी उन्होंने अपनी वेबसाइट पर ही दी थी इस बात की।
उन्होंने अपनी वेबसाइट में साफ साफ लिखा था कि 24 घंटे के बाद पूजा मक्कड़ की तबीयत खराब होने लगी थी, उनको दर्द होने लगा था टीका लगाने के बाद। तो सबसे पहले खबर इन्होंने अपनी वेबसाइट पर ही छापी थी, लेकिन उसकी सफाई देने के लिए ये बाद में डीएनए करते हैं, क्योंकि ये खबर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी और लोग वैक्सीन पर सवाल उठा रहे थे, तो इनको सफाई तो देनी ही थी। तो फिलहाल ये हुआ जी न्यूज़ का मामला। अब 16 जनवरी से हमारे देश के अंदर तमाम विवादों के बाद कोरोना वैक्सीन का पहला टीका लगने वाला है। अब ये टीका पहला किसको लगेगा? सोशल मीडिया पर हैशटैग चलाया गया था पहला टीका मोदी को। दो दिन पहले ही हैशटैग चलाया गया था ट्विटर पर पहला टीका मोदी को। बहुत सारे मीम्स भी लोगों ने शेयर किए थे, लेकिन अभी तक ये बात सामने नहीं आई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब पहला टीका लगवाएंगे या नहीं लगवाएंगे। मीडिया पर भी इसी बात को लेकर चर्चा हो रही, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई सरप्राइज देंगे, 16 जनवरी को कोई सरप्राइज देंगे और खुद मीडिया के सामने आकर पहला टीका लगवाएंगे। वैसे सही तो यही होगा कि बहुत सारे लोग वैक्सीन पर सवाल उठा रहे हैं, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खुद पहला टीका लगवाकर लोगों का मुंह बंद कर देना चाहिए, जैसे कि Joe Biden ने किया, मीडिया के सामने आकर पहला टीका लगवाया। इसी तरीके से हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को भी लगवाना चाहिए, क्योंकि इस वक्त देश के सबसे बड़े मुखिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं, तो उनको पहला टीका लगे, पहले उनकी सुरक्षा हो, बाद में और लोगों की सुरक्षा हो। तो आप लोगों की क्या राय है, क्या वाकई में हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को पहला टीका लगवाकर लोगों का मुंह बंद करना चाहिए या नहीं चाहिए? तो देखते हैं आखिर कल क्या होता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब पहला टीका लगवाते हैं या फिर किसी और को लगता है पहला टीका।